पहली बात तो english का कभी मतलब नहीं है अच्छे COMMUNICATION स्किल, आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट बनाए, धीरे धीरे आपका confidence लेवल बढ़े। तो नर्वस खड़े रहेंगे, मेरे से कोई क्वेश्चन ना पूछ ले, बिल्कुल चुप सुन खड़े रहेंगे। Public speaking में घबराहट होती है ऑपोजिट सेक्स से बात करने में, या आप हल्का सा हकलाते हैं तो सेल्फ confidence बढ़ता है, आप आई कॉन्टैक्ट कर पाते हैं, चाहे वो हिंदी है, मराठा, बंगाली, उस पर कमांड आएगी और आपकी body language पे। Hi guys, welcome back to my channel, this is Karron S Dhingra, your own the Formal Edit. आज हम बात करने जा रहे हैं COMMUNICATION स्किल के बारे में। ये ऐसा वेपन है, ऐसा ब्रह्मास्त्र है, आपको हर जगह स्टैंड आउट कराता है, एक्सेल कराता है, आपके स्कूल से लेके कॉलेज से लेके आपका ऑफिस तक हर जगह। कभी-कभी नए लोगों से बात करने में नर्वसनेस होती है, आपको स्टैंड आउट कैसे करना है, वहां पे निकल के कैसे आपकी पर्सनैलिटी, वो आपका crush है, उस चोमू को बात करनी आती है और चोमू ले जाता है, आप हो निराश क्योंकि वो बात करनी नहीं आती, वो अप्रोच करना नहीं आता। इस वीडियो में सारी चीजों का सोल्यूशन है एक skill, which is communication skill. उसको एनहांस कैसे करें, उसकी हैक्स जो आप प्रैक्टिकल लाइफ में अप्लाई कर पाएंगे। आइए, एक अच्छी COMMUNICATION क्या होती है, तीन लेवल में इजीली ब्रेक डाउन करके समझाता हूं। पहला क्या होता है, जब भी आप कुछ कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं उसको वो इजीली समझ आ रहा है, जो पर्पस होता है एक बेसिक COMMUNICATION का, उसको सक्सेसफुल COMMUNICATION कहते हैं। दूसरा क्या है, दूसरे को समझ तो आ रहा है लेकिन बिल्कुल डिस्ट्रैक्ट नहीं हो रहा या बोर नहीं हो रहा बीच में, उसको क्या कहते हैं, एक इफेक्टिव COMMUNICATION। और तीसरा क्या आता है, इन्फ्लुएंशियल, जो प्रो लेवल की COMMUNICATION होती है, body language इतना स्ट्रांग है, confidence लेवल इतना अच्छा है कि दूसरा इंप्रेस हो जाता है, इन्फ्लुएंस हो जाता है या बातों में कन्विंस हो जाता है। बहुत सारे पब्लिक स्पीकर्स और यूट्यूबर्स धीरे धीरे इस स्किल को डेवलप करते हैं। पहली बात तो english का कभी मतलब नहीं है अच्छे COMMUNICATION स्किल। इंपॉर्टेंट क्या है, अपने आप से ऑनेस्टली जाना आपकी स्ट्रेंथ कहां लाई करती है। हिंदी है, मराठा है, बंगाली है, क्योंकि कोई भी सक्सेसफुल लीडर है, चाहे वो पॉलिटिकल लीडर है, बिजनेसमैन है, चाहे वो एक्टर है, उसने कभी फोकस नहीं करा english के ऊपर, उसने फोकस कहां करा है, अपनी COMMUNICATION स्किल को और स्ट्रांग बनाने के लिए। मतलब उनकी स्ट्रेंथ जहां लाई करती है ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग लैंग्वेज है, चाहे वो हिंदी है, मराठा, बंगाली, उस पर कमांड आएगी और आपकी body language पे, उसको कहते हैं अच्छा COMMUNICATION स्किल। आप खुद सोच लो यार, कभी किसी के पास जा रहे हो, दस लोग हैं, पांच लोग हैं, अपनी मातृभाषा में क्या कन्विंस कर पा रहे हो, क्या उनको इन्फ्लुएंस कर पा रहे हो? अगर आंसर है नहीं, तो अपनी अभी जो एग्जिस्टिंग लैंग्वेज है उसी पे पहला फर्स्ट स्टेप क्या होता है, उसके एक्सप्रेशन पे काम करना, उसकी body language को और बेटर करना धीरे धीरे। सो इसका मतलब यही है कि आपको पहली सीढ़ी अगर कच्ची है या टूटी है तो सीधा जंप ना मारे, फर्स्ट अपना बेस स्ट्रॉन्ग करे, देन आगे बढ़े। एक अच्छी COMMUNICATION स्टार्ट होने से पहले जब कोई सामने आ रहा होता है उसकी एक इमेज बना लेते हैं ह्यूमंस, वो नेचुरल है, यार इसकी तो शर्ट फटी हुई है, यार इसकी तो चप्पल अजीब सी है, अरे इसने तो बहुत अच्छे कपड़े पहने हुए हैं। लोग जज करते हैं, करने दो। मैं ये नहीं कह रहा आपको महंगे कपड़े या एक्सपेंसिव वॉचेस या कुछ भी पहनना है, बट आपके जो तीन पॉइंट्स है बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी अपीयरेंस, confidence जो देती है, मतलब presentable look, basic white T shirt हो गई या आयरन होनी चाहिए, गंदी नहीं होनी चाहिए, जिससे आपका ध्यान ना जाए बात करते बार बार, और confident फिटिंग होनी चाहिए, मतलब ज्यादा टाइट या ज्यादा लूज नहीं कि बात करते करते फिटिंग ही मैनेज कर रहे हैं आप। हाइजीन के कारण आपका ध्यान डाइवर्ट नहीं होना चाहिए। और इंपॉर्टेंट ओकेजन जहां पे है आपको ज्यादा उस टाइम एक्सपेरिमेंट नहीं करना, जहां पे आप जो confident है वो पहने, ना कि आप उसको मैनेज करते रहे। एक अच्छे COMMUNICATION स्किल का मतलब होता है चालीस परसेंट आपकी वर्बल COMMUNICATION और साठ परसेंट होता है जो डिफरेंस लाता है आपकी body language. एक अच्छे स्पीकर को और एक एवरेज या लो स्पीकर को नोटिस करा गया, जो आपका बॉडी मूवमेंट्स का या Gestures का डिफरेंस है वो ऑलमोस्ट डबल करते हैं यूज एक अच्छे स्पीकर। इसका मतलब ये भी नहीं है आप इसको ओवर कर दे। आप किसी भी अच्छे यूट्यूबर, एक्टर या लीडर को भी नोटिस करें, वो भी यूज करते हैं ये मोशन जेस्चर टेक्निक्स। अब मैं आपको एग्जांपल से समझाऊंगा क्योंकि बहुत लोगों को समझ नहीं आता Gestures को कैसे यूज करा जाता है। सबसे पहला लेवल Gestures, आप जस्ट मेरे हैंड्स को नोटिस करना। अगर आपको सक्सेसफुल बनना है तो start from today, this and that gesture, pointing out gesture, लेकिन एक बहुत स्ट्रॉन्ग मोटिवेशनल स्पीचेस में यूज होता है। पॉइंटिंग आउट कभी भी सीनियर्स पे नहीं करी जाती या एल्डर्स पे। और क्या स्मॉल कर्व Gestures, और किसी की बात सुन रहे हैं तो नॉडिंग Gestures. और हाँ, एक चीज और नोटिस करी गई है, 80% लोगों ने मुझे सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, तो एक छोटा सा जेस्चर तो यहां पे भी बनता है। और 400 से ऊपर तरीके के Gestures होते हैं। अगर आपको इसके ऊपर डिटेल वीडियो चाहिए तो let me know in the comment section. और हैंडशेक पहली एक एनर्जी होती है जो आप एक्सचेंज करते हैं अपने लिसनर के साथ, तो इंपॉर्टेंट क्या है इसके अंदर, जब भी हैंडशेक हो वो फर्म होना चाहिए, वो आपके confidence दिखाता है, ना कि बहुत ढीला। और हाँ, हाथ नहीं तोड़ना है उसका, याद रखना है आपको। और नेगेटिव आपके बॉडी मूवमेंट्स क्या होते हैं जो आपको अवॉइड करने हैं। नेगेटिव बॉडी लैंग्वेजेस आर आपके नेल को बाइट करना, पैर को बार बार हिलाना, आंखें छुपाना या अपना क्रैकिंग द बोन्स। अच्छी COMMUNICATION स्किल अच्छी Body language से आती है। अच्छी Body language कैसे आती है? एक अच्छे पॉस्चर से। आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल और वीक लगेगा जब आपका पॉस्चर बेंड होगा, क्योंकि जब स्पाइनल हेल्थ अच्छी नहीं होती तो स्ट्रेस रिलीजिंग हार्मोन पैदा होता है, इसको कोर्टिसोल कहते हैं, वो नीचे जाता है। आपका इमोशंस और डाइट पे कंट्रोल रखना है। लड़ झगड़ के या गुस्से में कभी भी इंपॉर्टेंट COMMUNICATION नहीं करनी चाहिए, कोई आपकी Public Speaking, कोई कोई भी इंपॉर्टेंट चीज हो, क्योंकि बॉडी इरिटेटेड लगती है, पॉस्चर हल्का बेंड लगता है। जब आप लेजी होते हैं, ज्यादा खाते हैं, तब again your posture is bend. Also ध्यान रखना है जब आप हाथ पॉकेट के अंदर रखते हैं वो अवॉइड करना है, हल्के सा बैक स्ट्रेच होती है और बैक बेंड लगती है। पॉस्चर को इंप्रूव करने के लिए 10 टू 15 मिनट्स आपको इन्वेस्ट करने हैं। आप सबसे पहले उसको इंप्रूवमेंट एक्सरसाइजेस जैसे कि प्लैंक्स हो गए, चाइल्ड पोज हो गया, फ्रंट बेंड्स हो गए, चेस्ट ओपनर हो गया, वो डालिए। और पावर पोजेस जो है ये, इनमें से कोई भी एक पोज आप डेली हैबिट डालिए, अपनी बॉडी को अडेप्ट करना धीरे धीरे। और हाँ, आपको ऐसे भी नहीं चलना कि आपके बगल में घी फंसे हो। अगर आपको Public Speaking में घबराहट होती है, ऑपोजिट सेक्स से बात करने में, किसी से भी ग्रुप में डिस्कस करने से आपको घबराहट होती है, या आप हल्का सा हकलाते हैं, स्टैमर करते हैं, तो बहुत अच्छी टेक्निक है ये, which is mirror technique as per psychologist, और बहुत सारे Public Speaking क्लासेस में भी सिखाई जाती है। करना क्या है, मिरर के सामने अपने आप से बात करनी है 10 टू 15 मिनट्स प्रॉपर आवाज में, नॉर्मली जैसे किसी से बात करते हैं। उससे क्या होता है, एक तो सेल्फ confidence बढ़ता है, आप आई कॉन्टैक्ट कर पाते हैं, और क्या होता है, आप अपने एक्सप्रेशन और स्माइल नोटिस करते हैं, क्योंकि रोबोट जैसी बात करना किसी को पसंद नहीं है। So you can improve your expressions. अब सब बोलते हैं कि डेली प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है तभी इंप्रूव होगा। अब डेली आम आदमी इसको प्रैक्टिस कैसे करे, ईजी तरीके बताता हूं। सबसे पहले आप सोशल मीडिया पे टॉकिंग स्टोरीज बना सकते हैं, वीडियो स्टोरीज जिसमें आप बात कर रहे हो, जहां पे आपको देखने वाले लोग हैं। थोड़े टेक ज्यादा देने पड़ेंगे स्टार्टिंग में, लेकिन confidence इंप्रूव होगा। ट्रस्टेड सर्कल, मतलब बहन हो, भाई हो, कोई अच्छा दोस्त हो जो बुली ना करता हो, जो ट्रस्टेड दोस्त हो, उसके साथ आप क्या करें, इंटरव्यू है, अपना वाइवा या अपना इंग्लिश की या अपना Public Speaking की प्रैक्टिस करने की तैयारी उनके सामने करें, एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट बनाए, धीरे धीरे आपका confidence लेवल बढ़ेगा। इसकी एक और जड़ है कि आप नए लोगों से इंटरेक्ट नहीं करते, कुएं के मेंढक बने रहते हैं। चाहे दोस्त का दोस्त हो, चाहे आपका भाई बहन का दोस्त हो, इंटरेक्ट करना जरूरी है। शायद एक बार राहुल अटके, लेकिन अगले साल जो राहुल निकल के आएगा that will be a champ.
न्यूज़ रिपोर्टर को कभी देखा जाती बॉम्बार्ड कर देता है क्वेश्चन को, कैसे हुआ, कहाँ हुआ, क्यों हुआ, इतने क्वेश्चंस नहीं पूछने। लेकिन कभी आपके पास कोई आ रहा होता है, आप घबरा जाते हैं, यार कुछ गलत ना पूछ ले, ये क्या पूछेगा, मैं नर्वस हो गया हूँ। अब आपको ध्यान रखना है, आपको पहल करनी है क्वेश्चन से, सिंपल ईजी क्वेश्चन, क्योंकि आप ही ने पूछा है तो आप सुनेंगे भी आराम से। जब आप सुनेंगे उसी में से एक और क्वेश्चन जब आप निकालेंगे, जब एक दो मिनट आपका निकल जाएगा, वो रिलैक्स हो जाएगी anxiety levels, and now you can start a long conversation. बहुत स्पीकर्स एक टेक्निक यूज करते हैं जो होता है सटल ह्यूमर, हल्का पर्सनल टच दे देते हैं, हल्का सा ह्यूमर यूज करते हैं, बात हमेशा याद रहे, बंदा बोर ना हो। और वेल इन्फॉर्म्ड रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब आप कभी किसी ग्रुप में पता है कोई बात चल रही है, बिल्कुल बिना इन्फॉर्मेशन के जाएंगे तो नर्वस खड़े रहेंगे, मेरे से कोई क्वेश्चन ना पूछ ले, बिल्कुल चुप सुन खड़े रहेंगे। और आपको पता है वहां पे क्रिकेट की या लेटेस्ट न्यूज़ की बात चल रही है, हल्का सा सर्च करा, इन्फॉर्म होंगे तो वहां बात करेंगे, वो अप्रिशिएट करेंगे, तो कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। सो गाइस, ये थी वो प्रैक्टिकल हैक्स अपनी COMMUNICATION SKILLS को बेटर कैसे करें, एनहांस कैसे करें। अगर आपको वीडियो में मजा आया हो तो उसको लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलना। अगर आप सब्सक्राइबर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब।